ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचार्य बताते हैं आपकी राशियों का हाल। मित्रों, सादर जय श्री कृष्ण। हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Aacharya Dharmendra Shastri. आज हम आपको बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल। यह राशिफल है 9 अगस्त 2020 रविवार का दिन है। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, जिसे हल षष्ठी, हर छठ या हल छठ कहा जाएगा। इस दिन भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई श्री बलदाऊ जी का प्रागट्योत्सव मनाया जाएगा, यानी बलदाऊ जयंती के रूप में इसे मनाया जाता है। रेवती नामक नक्षत्र होगा। मीन राशि में चंद्रमा विद्यमान रहेंगे। दिशाशूल की अगर हम बात करें तो पश्चिम दिशा में रहेंगे, इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करना नुकसानदायी साबित होगा। यदि किसी कारणवश पश्चिम दिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो पान खा करके यात्रा शुरू कर सकते हैं। राहु काल जो कि शाम को साढ़े चार से छः बजे तक रहेगा। राहु काल के दौरान किसी भी प्रकार का शुभ, मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए। हालांकि राहु काल का निर्णय आप अपने क्षेत्र के पंचांग के अनुसार कर सकते हैं, क्योंकि राहु काल कुछ स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है। दैनिक ग्रह गोचर की यदि हम बात करें तो ग्रहों के राजा सूर्यदेव कर्क राशि में, चंद्रमा मीन राशि में, मंगल ग्रह मीन राशि में, बुध कर्क राशि में, देवगुरु बृहस्पति धनु राशि में, शुक्र मिथुन राशि में, शनिदेव मकर राशि में, राहु मिथुन तथा केतु धनु राशि में विराजित रहेंगे। इस दैनिक ग्रह गोचर के अनुसार वृषभ, मिथुन, कर्क, सिंह, धनु ये पांच राशियां महाभाग्यशाली रहने वाली है। दिन इनके लिए सबसे खास साबित होगा। मान सम्मान के साथ साथ कार्यक्षेत्र में नए अवसर इनको प्राप्त हो सकते हैं। परिवार में कोई खुशखबरी इनको मिलने वाली है। शुभ एवं मांगलिक कार्यक्रम की योजना इनके घर में बनने वाली है। अब हम आपको मेष से लेकर के मीन सभी बारह राशि वालों का दैनिक राशिफल बताने जा रहे हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। आपके रिश्तेदारों से या परिचित लोगों से तथा अन्य लोगों से आपकी मुलाकात होगी। इनसे आपको कुछ फायदा भी होगा। आत्मसम्मान व आत्मविश्वास में वृद्धि होगी। ध्यान रखें कि किसी की बातों में आकर आप अपने काम को न बिगाड़ें। अपने व्यक्तिगत कामों के अलावा सामाजिक कार्यों पर भी ध्यान देना आवश्यक होगा। अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित आपको रखना होगा। व्यवसाय और नौकरी में जो भी योजनाएं बनाएं उसमें अच्छी प्रकार से सोच विचार कर ही आपको आगे बढ़ना चाहिए। और उपाय के रूप में यदि आप भगवान शंकर जी को कच्चा दूध चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि पाँच होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि नीला होगा।
अब हम बात करते हैं वृषभ राशि की। नज़दीकी रिश्तेदारों के आगमन से परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। विद्यार्थी अपनी मेहनत के उचित परिणाम मिलने से राहत महसूस करेंगे। कोई महत्वपूर्ण योजना आप बना सकते हैं। व्यवसाय में, नौकरी में परिवर्तनकारी स्थिति का संकेत भी आपको मिलने वाला है। परिवार के किसी व्यक्ति के वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव उत्पन्न होने से आपको चिंता रहेगी। बाहरी व्यक्तियों का घर में हस्तक्षेप न होने दे, इससे परिस्थितियां और भी गंभीर हो सकती है। आर्थिक रूप से आज दिन उत्तम है। रुकी हुई व्यवस्थाएं आपकी पुनः शुरू हो जाएगी। रुका हुआ पैसा भी मिल जाएगा। रुके हुए काम भी आपके शुरू हो जाएंगे। नौकरी में ट्रांसफर के योग बन रहे हैं। और उपाय के रूप में यदि आप भगवान गणेश जी को बेसन से बनी कोई भी मिठाई चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि दो होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि केसरिया होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। आत्मविश्वास के साथ एक नई ऊर्जा आप महसूस करेंगे और शासकीय कार्य आपके अच्छे से जो है पूर्ण हो सकते हैं। इसके अलावा सकारात्मक ऊर्जा से आप भरपूर रहेंगे। व्यावसायिक क्षेत्र में कर्मचारियों के साथ उचित तालमेल बनाकर आपको रखना चाहिए और उनकी मेहनत व कार्यक्षमता आपके काम के उत्पादन में वृद्धि करेगी। महत्वपूर्ण कार्य आपके पूरे हो जाएंगे, यानी अटके हुए जो भी आपके इंपॉर्टेंट काम है वह आपके संपूर्ण हो जाएंगे। और उपाय के रूप में यदि आप किसी भी गरीब या जरूरतमंद व्यक्ति को गुड़ का दान करेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली रंग जो कि लाल होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि एक होगा। अब हम बात करते हैं कर्क राशि की। किसी भी काम में घर के वरिष्ठ लोगों की सलाह अवश्य ले और उस पर अमल भी करे, आपके लिए बहुत शुभदायक रहेगा। घर परिवर्तन संबंधी योजनाओं पर भी आज आपको कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेना पड़ेगा। पैसों के लेन देन में बहुत अधिक सावधानी आपको बरतनी होगी। किसी नज़दीकी मित्र की वजह से नुकसान होने की संभावना है। फिजूल खर्ची पर अंकुश लगाना आवश्यक है। विद्यार्थियों का ध्यान भी अपनी पढ़ाई पर बना रहेगा। और उपाय के रूप में यदि आप भगवान गणेश जी के मंदिर में दूर्वा चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि चार होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि सफेद होगा। अब हम बात करते हैं सिंह राशि की। किसी परिचित व्यक्ति से आपको अच्छा फायदा हो सकता है और एक नई ऊर्जा आप उनके साथ काम करते समय महसूस करेंगे। नई योजना आप बना सकते हैं। पैतृक संपत्ति के जो भी मामले उलझे हुए हैं, यानी आपके घर परिवार की कोई प्रॉपर्टी का कोई मामला यदि फंसा हुआ है या उलझा हुआ है तो उसमें आपको जो है सुलझने का अवसर प्राप्त होगा। स्वास्थ्य आपका अति उत्तम रहेगा। अपने आत्मबल को, आत्मविश्वास को मजबूत बनाना आपके लिए आवश्यक होगा। सहयोगी और कर्मचारियों का पूरा सहयोग आपको प्राप्त होगा। जल्दबाजी किसी भी काम में बिल्कुल न करें। और उपाय के रूप में यदि आप किसी भी ब्राह्मण को या साधु संत को फल का दान करेंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि छह होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि हरा होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशि की। धर्म कर्म संबंधित कार्यों और समाज सेवा में आपका अधिकतम समय व्यतीत होगा। धार्मिक कार्यों में आपकी विशेष रुचि रहेगी, इससे आपको आत्मिक शांति महसूस होगी। समाज में आपका रुतबा बना रहेगा। संतान के करियर संबंधी कोई काम आपका बनने वाला है तथा कोई खुशखबरी भी आपको मिलने वाली है। ससुराल पक्ष से संबंधों में खटास न आने दे और अपने रिश्तेदारों के साथ अच्छा व्यवहार करना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। और उपाय के रूप में पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि नौ होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि क्रीम होगा। अब हम बात करते हैं तुला राशि की। आज आपकी दिनचर्या काफी व्यस्त रहेगी। आपका पूरा ध्यान अपने काम और आर्थिक गतिविधियों पर केंद्रित रहेगा और इसके उत्तम परिणाम भी आप हासिल करेंगे। किसी मित्र द्वारा खूबसूरत उपहार या कोई खुशखबरी आपको मिलने वाली है। बिना मतलब दूसरों की परेशानियों में न उलझे, इससे आपका ही नुकसान हो सकता है। किसी भी नकारात्मक परिस्थितियों में गुस्से के बजाय धैर्य बनाकर आपको रखना चाहिए। वरिष्ठ व्यक्तियों को अपनी सेहत के प्रति ज़्यादा सजग रहने की आवश्यकता है। मशीन आदि से जुड़े व्यवसाय में आपको लाभ होगा। अपने कर्मचारियों की गतिविधियों पर आपको कड़ी नज़र रखने की आवश्यकता होगी। कोई भी काम यदि आप करते हैं तो सावधानी पूर्वक आपको करना चाहिए। घर में प्रेम संबंध अच्छा बना रहेगा तथा पति पत्नी के बीच में मधुर संबंध आपका बना रहेगा और कोई तनावपूर्ण स्थिति आपके सामने आ सकती है और इसका असर आपके काम पर भी पड़ सकता है। उपाय के रूप में यदि आप भोजन के बाद एक लौंग खाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि तीन होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि ऑरेंज होगा। अब हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। किसी वरिष्ठ या अनुभवी व्यक्ति की सलाह आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगी। इसके लिए आप अमल अवश्य करें। व्यस्तता के बावजूद अपने मित्रों और रिश्तेदारों के साथ संपर्क बनाकर आपको रखना चाहिए। यह संपर्क आपके लिए बहुत सुकूनदायक होगा। कोई अप्रिय घटना घटने से अवसाद और भय डर जैसी स्थिति आपके मन पर हावी हो सकती है। अपने आप को सकारात्मक बनाकर रखना आवश्यक होगा। आत्मविश्वास से काम ले, क्योंकि आपको एक अच्छी सफलता कड़ी मेहनत के बाद मिलने वाली है। और उपाय के रूप में यदि आप गुड़ खा करके घर से निकलते हैं तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा और आपका भाग्यशाली अंक जो कि आठ होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि हरा होगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। कुछ दिनों से चली आ रही भाग दौड़ जो है समाप्त हो जाएगी तथा आपके अंदर एक अद्भुत ऊर्जा आप महसूस करेंगे। कार्य के प्रति आप एकाग्र चित्त होकर के लक्ष्य बना करके काम करेंगे तो अवश्य ही आप सफल हो जाएंगे। आर्थिक फायदा मिलेगा, मान सम्मान प्रतिष्ठा भी आपको प्राप्त होगी। कहीं से कोई अच्छी खुशखबरी आपको मिलने वाली है। और उपाय के रूप में यदि आप भोजन के बाद सौंफ खाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि नौ होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि गुलाबी होगा। अब हम बात करते हैं मकर राशि की। आज आपकी मुख्य योजना सभी कामों को योजनाबद्ध तरीके से निपटाने की रहेगी। परिवार से, दोस्तों से, रिश्तेदारों से आपको फायदा होगा। कोई पुराना दिया हुआ पैसा वापस मिलेगा, इससे आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी हो जाएगी। राजनीतिक गतिविधियों से दूरी बनाकर आपको रखना चाहिए। किसी भी प्रकार की मानहानि की संभावना बन रही है, इसलिए आप जो है सावधानी बरतें। और उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में नारियल चढ़ाना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि तीन होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि लाल होगा। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। बहुत अधिक ज्ञान और आध्यात्मिक की जानकारी पाने की आपकी हमेशा रुचि बनी रहेगी और आप मेहनत करेंगे, लेकिन मेहनत के अनुसार आपको परिणाम प्राप्त नहीं हो पाएंगे। बहुत सारा बोझ अपने ऊपर न ले, धैर्य और सुकून तथा शांति के साथ काम को करने का प्रयास करें। आपको जीवन की एक अलग सच्चाई महसूस होगी। सारा ध्यान अपने ऊपर केंद्रित रहने की वजह से आप पारिवारिक और सामाजिक गतिविधियों में ध्यान केंद्रित नहीं कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपको अपयश भी मिल सकता है। कामकाज में आज कोई खास सफलता नहीं होगी, परंतु फिर भी पारिवारिक लोगों की देखरेख में काम सुचारू रूप से चलते रहेंगे। और उपाय के रूप में हनुमान जी के मंदिर में सिंदूर का दान करना आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि नौ होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि पीला होगा। अब हम बात करते हैं मीन राशि की। पारिवारिक व्यवसाय की गतिविधियों में संतुलन बनाकर रखना आपके लिए आवश्यक होगा और आध्यात्मिक क्षेत्र में आपकी प्रगति उन्नति होगी। सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान तथा प्रतिष्ठा भी आपको प्राप्त होगी। रुका हुआ काम आपका पूर्ण हो सकता है। जल्दबाजी में कोई भी काम बिल्कुल न करें। और उपाय के रूप में माता महालक्ष्मी को यदि आप हल्दी चढ़ाएंगे तो आपका दिन शुभ फलदायी साबित होगा। आपका भाग्यशाली अंक जो कि छह होगा और आपका भाग्यशाली रंग जो कि आसमानी होगा। तो मित्रों, यह बारह राशि का दैनिक राशिफल और उनको करने वाले उपाय तथा भाग्यशाली अंक और भाग्यशाली रंग हमने आपको बताए हैं। हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जय श्री कृष्ण, सादर धन्यवाद।